Guys and welcome back to my channel Sirf IAS. तो हम यहाँ कंटिन्यू कर रहे थे हमारी WORLD HISTORY की सीरीज़ को। आज आपके लिए लेकर आए हैं part4.1। तो इसमें हम, अ, कवर करेंगे काफ़ी सारे इम्पैक्ट वर्ल्ड वॉर वगैरह के। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे इम्पैक्ट की, जो कि वर्ल्ड वॉर, अ, वन के हुई, मतलब 1914 से लेकर 19 तक जो वर्ल्ड वॉर वन चली थी उसके इम्पैक्ट क्या रहे। तो पहला कुछ पीस ट्रीटीज़ की बात करें तो देखिए इन्होंने वीक कर दिया जर्मनी को, सिर्फ टेम्परेली, क्योंकि कुछ क्लॉजेस थे जैसे कि भाई डिसआर्मामेंट वगैरह के, है ना, ये सारे मैंने बताए हैं, आप पुरानी वीडियो इसका जो फोर पार्ट है उसको जाके ज़रूर देख लीजिए, क्लियर हो जाएगा, है ना। और कई सारा जो वॉर रिपरकशन वगैरह जर्मनी को ही देने पड़े थे, है ना, जो काफ़ी इम्पॉसिबल था इम्प्लीमेंट करना। जर्मनी जल्द ही जो है वो, अ, री आर्म कर लिया उसने खुद को, है ना, हेल्प करके, अ, मतलब रशियन की हेल्प आके, और डिफ़ॉल्ट करा on the payments, uh, towards reparations. अच्छा, अब ट्रीटी जो थी जो सर्व कर रही थी सो करने के लिए सीड्स रिसेंटमेंट वगैरह के और एक्सट्रीम नेशनल राइवलरीज वगैरह के, which were to harvest in the form of world war two, है ना। इसकी वजह से क्या हुआ था भाई, देखिए ये सारी जितना, अ, इसके ऊपर इतना आतंक मचा दिया था जर्मनी के ऊपर इन लोगों ने वर्ल्ड वॉर वन के बाद में, तो इसी वजह से वर्ल्ड वॉर टू जो है फिर वो, अ, आखिरी में आई। ट्रीटीज ने डिवाइड कर दिया यूरोप के दो ग्रुप में, स्टेट, दो ग्रुप ऑफ स्टेट्स में। वाइल एक जो ग्रुप था वो चाहता था रिवाइज करना अपनी प्री सेटलमेंट को, और दूसरा ग्रुप चाहता था डिफेंड करना, प्रिजर्व करना पीस सेटलमेंट को, है ना। यूएस जो है वो रेटिफाई नहीं कर रहा था पीस सेटलमेंट को, और ना ही जो है उसने कभी ज्वाइन करा लीग ऑफ नेशंस को, एक public, as a public soon denounced Wilson, क्योंकि जो है हुआ क्या था कि पब्लिक ने जल्दी जो है वो डिनाउंस कर दिया था विल्सन को, और यूएस ने जो है वो रिवर्ट कर दिया था, अ, रिवर्ट बैक कर दिया था पॉलिसी पे आइसोलेशन की, प्रिवेंट करने के किसी भी तरह का मिलिट्री एंगेजमेंट फ्यूचर के टाइम पे। अब क्या हुआ कि इटली ने, अ, ऐसा समझा कि उसको, अ, वो चीटेड हुआ है ना, उसको चीट किया गया है, क्योंकि उसको कुछ भी जो है वो टेरिटरी नहीं मिली थी जो उसको प्रॉमिस करी गई थी to in the lieu of entering the war in 1955, है ना। ये कि भैया आप 1955 बोल रहे हो, 1915 में ये हुआ कि भैया आप 1915 में वॉर हमारे साथ हेल्प करिए तो आपको हम कुछ जो है वो, अ, आपको देंगे टेरिटरी, वो मिली नहीं इटली को, तो इटली भी थोड़ा वो लग रहा था कि भाई चीट हो गया है। अब लीग ऑफ नेशंस की बात करें तो उसको क्रिएट किया गया था इंश्योर करने के लिए वर्ल्ड पीस और सोशल वर्क के लिए। रशिया देखिए बन गया कम्युनिस्ट। वर्ल्ड वॉर वन की वजह से क्या हुआ कि, अ, राइज हुआ रिवोल्टिंग बॉल्शेविक का, जो अगेंस्ट थे रशियन पार्टिसिपेशन के लिए वॉर में, उनके इकोनॉमिक बर्डन की वजह से ये लेकर आया था रशियन पॉपुलेशन जो लेकर आई थी। ठीक है, यहाँ पे क्या था, दो जो है फ्रेजेस थे रशियन रेजोल्यूशन के, अ, रिवोल्यूशन के 1917 के। अच्छा, फरवरी रे-, जो रेजोल्यूशन रहा 1917 का, उसमें क्या हुआ कि जो सिजार थे उन्होंने जो है वो ओवरथ्रोन हो गए, अ, due to army mutinies and civil unrest की वजह से।
एक जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी उसको सेटअप करा गया, बट ये फेल हो गई होल्ड करने के लिए प्रॉमिस इलेक्शन को। अच्छा, हेल्प बाय जर्मन्स। लेनिन ने क्या करा, वो रिटर्न करे एग्जाइल से रशिया में और ये इसने रास्ता बना दिया अक्टूबर वाले रेवोल्यूशन का जो कि 1917 में हुआ था, है ना, एक फरवरी में हुआ और एक अक्टूबर में हुआ। एंड इसकी वजह से क्या हुआ, इसकी वजह से ओवरथ्रो हो गया प्रोविंशियल गवर्नमेंट का। अब जो बोल्शेविक थे, उन जो लेनिन लेड कर रहे थे वो पावर में आ गई और सेपरेट पीस ट्रीटी मतलब ट्रीटी ऑफ ब्रेस्ट लिटोविक, इसको साइन करा गया जर्मनी के साथ में 1917 में। इस ट्रीटी ने जो है ये काफ़ी हार्श थी रशियंस के ऊपर एंड जो है वो यूज़ करी गई अगेंस्ट जर्मन्स जब जो है इनको इन्होंने कंप्लेन करा about the treaty of Versailles being immoral and excessively harsh. अब क्या हुआ, यूएस वगैरह का राइज हुआ कुछ हेजेमनिक पावर्स के तौर पे। तो देखिए यूएस ने जो है इंटर करा वॉर में 1917 में, है ना, जब जर्मन का जो ब्लॉकेट था शिप्स का 1917 में वो स्टार्ट हुआ टारगेट करना सारी मर्चेंट वेसल को अटलांटिक में इंक्लूडिंग यूएस। तो क्या हुआ कि जिमरमैन प्लान जो था वो दूसरा फैक्टर रहा जिसने चेंज कर दिया पब्लिक की ओपिनियन यूएस में in favour of entering the war, है ना। ये जो प्लान था, है ना, ये सारा प्लान मैंने आपको पहले बता दिया है पहले सारी वीडियोस में। तो ये जो प्लान था वो प्रोडक्ट था जर्मन के डिप्लोमेट जिमरमैन का और इंटेल करा इसने persuading Mexico to attack US. साथ ही साथ क्या हुआ कि पहले जो है यूएस नहीं चाहता था एंटर करना वॉर में, है ना, ऑटोक्रेटिक सिजार के साइड से, पर जो स्पिरिट थी अमेरिकन रेवोल्यूशन की वो थी यूएस रिलेक्टेंस के पीछे। और बट जो फॉल था सिजारिस रिजाइम का रशिया में, इसने रिमूव कर दिया इस बैरियर को भी। कुछ फैक्टर्स हम आपको बताएँ जिसकी हेल्प से यूएस इमर्ज होकर आया एक ट्रू विनर के तौर पे वर्ल्ड वॉर वन का। तो वॉर जो थी ना वो फॉट हुई थी यूएस के सॉइल पे, है ना। जो यूएस था उसने एस्केप कर दिया यूजुअल डैमेज इंफ्रास्ट्रक्चर का और कॉन्सिक्वेंट इकोनॉमिक कॉस्ट भी रिकंस्ट्रक्शन की लेकर आया अब वॉर, जो भी वॉर लेकर आती वो। तो यूएस ने देखिए इंटरवेंट किया मिलिट्री को during the last phase of the world war one and thus इसने लॉस कर दिया मिनिमम सोल्जर्स को वॉरफेयर में, है ना, अनलाइक यूरोपियंस जिन्होंने डील कर लिया था शेलिंग और ट्रेंच वॉरफेयर के साथ में। अब देखिए यूएस ने दिया लोन वगैरह एलीट पावर्स को वर्ल्ड वॉर के टाइम पे और जर्मन्स को भी दिया after the end of the two after the end of the war, है ना, ताकि वो अपना रिपरेशन वगैरह रिपरेशन वगैरह दे सके जो कि उसके ऊपर जर्मनी के ऊपर इम्पोज करा गया था ट्रीटी ऑफ वर्सलीज के द्वारा। दस जो यूएस है उसने बहुत सारा मनी जो है वो वर्ल्ड वॉर वन में दिया और ये मशीन बन मतलब ये वॉर मशीन था, दैट इज़ मिलिट्री इंडस्ट्रीज ने काफ़ी गेन करी, ज़्यादातर पैसा गेन करा सेल करके वेपन्स को वर्ल्ड वॉर के टाइम पे। डिकेड जो थी, मतलब डिकेड आफ्टर द वॉर, और ये दस सालों के बाद वॉर के टिल 1929 जब इकोनॉमिक क्राइसिस जो है उसने यूएस को हिट करा, ये सबसे ज़्यादा मोस्ट प्रॉस्पेरस रहा यूएस के लिए। क्लियर है?
अब क्या हुआ कि जो <clears throat> लीडिंग रोल था वो प्ले करा गया प्रेसिडेंट वुड्रो विल्सन के द्वारा। नेगोशिएशन करने के टाइम पे वर्सलीज में ये एक सिंबॉलिक प्रूफ था स्टैचुर का यूएस की during and during and after the world war. Thus although यहाँ पे जो है ईव थी जो वर्ल्ड वॉर की, यूएस एक लीडिंग इंडस्ट्रियल इकोनॉमी था। वर्ल्ड वॉर वन ने देखिए कैटलाइज कर दिया इसका arrival on the world stage, है ना, एक ग्लोबल पावर के तौर पे। फिर देखिए यूरोपियन इकोनॉमी भी काफ़ी सफ़र हुई वॉर की वजह से, यूरोपियन नेशंस काफ़ी डिपेंडेंट बन गए लोन्स वगैरह पर लेके यूएस से रिकंस्ट्रक्शन के लिए। उसके बाद डिसमेंबरमेंट जो था ऑटोमन एम्पायर का, तो ऑटोमन एम्पायर देखिए डिसइंटीग्रेट हो गया, डिसइंटीग्रेट हो गया जब उसका लॉस हुआ वर्ल्ड वॉर वन में, और एक नए तरह का नेशन जो है स्टेट ऑफ टर्की जो है वो निकल के आया। फिर डिस्टिंगेशन डिस्टिग्रेशन जो हुआ हैब्सबर्ग एम्पायर का, जो आपका ऑस्ट्रिया हंगरी ने सेपरेट कर दिया अपना खुद का, खुद को just before the end of the world war, and Habsburg empire जो है वो भी खत्म हो गया। फिर नए नए नेशंस आने लगे, टर्की, ऑस्ट्रिया, हंगरी, इसको क्रिएट करा गया, है ना। और बाद में क्या हुआ, चेकोस्लोवाकिया वगैरह और पोलैंड वगैरह को भी क्रिएट करा गया। सर्बिया ने अपना ड्रीम फुलफिल करा यूनाइट करने में स्लेव पीपल को एक यूगोस्लाविया के अंदर, एंड जो फॉर्म करी गई थी मर्ज करके सर्बिया और मॉन्टेनेग्रो को। साथ ही एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया जो थे उन्हें भी इंडिपेंडेंट नेशंस के तौर पे घोषित कर दिया गया। जर्मनी ने देखिए सीज करा इनसे from Russia after the treaty of Brest Litovsk 1917 में जो हुई थी। फिर अगर देखिए इंपीरियलिज्म, तो इंपीरियलिज्म कंटिन्यू रहा। जर्मन कॉलोनीज वगैरह जो है वो कन्वर्ट करती रही इनटू मैंडेट्स। मैंडेट जो थे उनको हैंड ओवर कर दिया गया विक्टर्स को प्रिपेयर करने के लिए, उनको इंडिपेंडेंस के लिए सूटेबल फ्यूचर डेट के टाइम पे। और जो ब्रिटिश थे उन्होंने पाया एक जर्मन कॉलोनीज अफ्रीका में भी। ऑटोमन एम्पायर की टेरिटरीज इराक, सीरिया, आपकी ट्रांस जॉर्डन और पैलेस्टीन वगैरह को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया मैंडेट्स के तौर पे अमंग फ्रांस एंड ब्रिटेन। फिर इंट्रोडक्शन हुआ एक नए नए वेपन्स का, कई सारे नए वेपन्स को यूज़ करा गया पहली बार वर्ल्ड वॉर वन में। बार्ब्ड वायर्स वगैरह, machine guns, tanks, poison gases, आपका शेलिंग को यूज़ में काफ़ी ज़्यादा लाया गया। इसकी वजह से वॉर जो है वो पीस से और दूर रही और इंश्योर करा फ्यूचर वॉर जो है वो ज़्यादा डेंजरस हो सकती है। फिर ये हुआ कि वर्ल्ड वॉर वन जो थी उसने चेंज कर दिया लोगों का आउटलुक वॉर के टुवर्ड्स, है ना। वर्ल्ड वॉर वन अब जो है वो कंडेम करी जा रही थी बहुत सारे थिंकर्स के द्वारा, क्योंकि उसमें हाई सिविलाइजेशन कैजुअलिटीज़ हुई थी। वर्ल्ड वॉर वन के पहले क्या था कि भैया ये ग्लोरियस है, हम लड़ेंगे, हम डोमिनेट करेंगे, है ना, और बड़ा अच्छा है, ये रोमांटिज्म है लिटरेचर में, है ना, सब पब्लिश होता था। लेकिन वर्ल्ड वॉर वन के बाद आपको सिनेरियो पूरा चेंज होता दिखाई दिया, सब डर गए थे, है ना। ज़्यादातर तो देखते थे कि ये ट्रेजिडी थी, क्योंकि ये कभी होनी नहीं चाहिए थी, क्यों हो गई, है ना। और इसने सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस वगैरह भी एकदम वर्स बना दी थी, है ना। तो ये सारी बात हो गई थी ना। It didn't accomplish much and it also created socio economic conditions ऐसी बना दी थी जो वर्ल्ड वॉर वन को जो है वो वर्ल्ड वॉर वन को टू जो है टू को जो है वो लीड करने के लिए हो गई थी।
अब देखिए हम कुछ आपको लीग ऑफ नेशंस के बारे में बताते हैं। तो देखिए लीग ऑफ नेशंस का जो ओरिजिन है ना वो वॉर एम्स के रहा एलीट पावर्स के। वुड्रो विल्सन के जो चौदह पॉइंट थे, है ना, अभी पुरानी वाली वीडियो में है, फोर वाली पार्ट में है, है ना, वो आप देख लीजिएगा एक बार जाके। उसमें विचार था कि क्रिएशन भी होना चाहिए इंटरनेशनल एजेंसी का, है ना, जो वर्क करे मेंटेनेंस करने के लिए वर्ल्ड का पीस। सिमिलरली ब्रिटेन ने जो है लिस्ट किया क्रिएशन ऐसी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का एक one of its war aims during World War One. जो क्लॉज था उसने फॉर्म ले लिया लीग ऑफ नेशंस का। ये जो है फॉर्म करी गई जनवरी 1920 में। इसका हेडक्वार्टर्स तो था वो जेनवा में था और same day as the Treaty of Versailles came into effect उसी दिन ये भी आई। अब देखिए एम क्या थे, <clears throat> एम क्या थे लीग ऑफ नेशंस के। तो देखिए कुछ एम्स की बात करते हैं कि सेटल इंटरनेशनल डिस्प्यूट करना, है ना, ताकि वॉर वगैरह ना हो फ्यूचर में। ये जो वॉर थी, आ, ये ये जो ये बात थी ये अचीव करी जा सकती थी प्रिंसिपल ऑफ कलेक्टिव सिक्योरिटी के थ्रू। सारी मेंबर नेशन जो थे वो कलेक्टिवली एक्ट कर रहे थे नेशन के अगेंस्ट, जो कोशिश कर रहे थे वेज करने की वॉर को। इस ये जो एक्शन था वो अगेंस्ट था अग्रेसर एक्शन के, है ना, अग्रेशन अग्रेसर नेशन के, है ना। वो take the form of economic sanction and military action अगर ज़रूरत होगी, है ना। अगर मान लीजिए कोई बेवजह के लिए भड़केगा तो उसके खिलाफ ये सारे जो है एक्शन लिए जा सकते हैं। दस मेंटेनेंस जो था इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी का वो प्राइमरी गोल था लीग का। अब इकोनॉमिक और सोशल वर्क की बात करें तो लीग ऑफ नेशन जो थी वो इंटरनेशनल कोऑपरेशन चाह रही थी सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए पूरे वर्ल्ड में। इस पर्पज़ के लिए कई सारे ऑर्गेनाइजेशन लीग ऑफ नेशन के साथ में वो क्रिएट करे गए। उसके बाद देखिए यहाँ पे हम लीग कन्वेनेंट की बात करें तो देखिए ये लिस्ट थी रूल्स की, ये रूल्स रूल्स की लिस्ट थी जिसके माध्यम से लीग को ऑपरेट करते थे। ये जो रूल्स थे वो ड्रॉन हो रहे थे एक इंटरनेशनल कमेटी के द्वारा जो कंप्राइज कर रही थी लीडर्स से कई सारे इंपॉर्टेंट वर्ल्ड पावर से भी। अब देखिए ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की बात करें हम अगर लीग ऑफ नेशंस के, तो इसमें मेंबरशिप की बात करते हैं। यहाँ पे करीब 42 मेंबर्स नेशन थे, है ना, जिन्होंने शुरुआत करी थी 1926 तक के लिए। जब जर्मनी जो है उसने ग्रांट करी मेंबरशिप तो टोटल आपके हो गए धीमे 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 पचपन, फिफ्टी फाइव हो गए। हम्म। अब क्या हुआ कि सिक्योरिटी काउंसिल देखें तो लीग ऑफ नेशंस जो है उसके पास एक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की तरह एक सिक्योरिटी काउंसिल भी थी, जिसमें आठ मेंबर थे स्टार्टिंग में, जिसमें चार परमानेंट मेंबर्स थे और बाकी के चार नॉन परमानेंट मेंबर्स थे। जो नॉन परमानेंट मेंबर्स थे उनको इलेक्ट करा जा रहा था जनरल असेंबली के द्वारा तीन सालों के लिए। फिर 1926 तक जो आ, मतलब क्या था कि काउंसिल के पास तेरह मेंबर्स थे, जिसमें सीट जो थी वो नॉन परमानेंट मेंबर्स की अब इंक्रीज कर दी गई टू नाइन, ठीक है, नौ नौ कर दी गई। जो चार परमानेंट मेंबर्स थे वो थे फ्रांस आपका, इटली, जापान और ब्रिटेन था। डिसीजन जो था काउंसिल का वो यूनानिमस था। जो मैंडेट था लीग का, नेशनल आपका नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का, वो डील करता था पॉलिटिकल इश्यूज से। फिर देखिए अगर हम पीस कीपिंग फंक्शंस की बताएँ आपको तो इसके ये फंक्शंस रहे कि सारे डिस्प्यूट जो है जो बॉयल डाउन कर रहे थे वॉर को, ये रिफर करे गए लीग में, और किसी भी तरह का मेंबर जो है जो रिस्टोर कर रहा है वॉर को उसे फेस करना पड़ रहा था कलेक्टिव एक्शन बाकी सारे मेंबर्स के द्वारा। फिर सिक्योरिटी काउंसिल जो थे उसके बाद अथॉरिटी थी रिकमेंड करने की अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज को, नेवल, एयर, मिलिट्री को, जो हर एक मेंबर जो लीग का है वो कंट्रीब्यूट करा करता कलेक्टिव एक्शन के लिए अगेंस्ट द अग्रेसर। अब जो जनरल असेंबली थी, जो मेंबर्स थे लीग ऑफ नेशंस के, उसने कॉन्स्टिट्यूट करी जनरल असेंबली। एक असेंबली जो है वो एनुअली मिलती थी और डिसीजन जो है वो लिए जाते थे यूनानिमसली। अब जो सारे मेंबर्स थे असेंबली के, उनके पास हर एक एक वोट था, सिर्फ एक बार एक बंदा एक वोट कर सकता था। और जो मेंबर थे उनके पास पॉलिसी मेकिंग बॉडी थी लीग, लीग की, एंड दस इसका जो मैंडेट था वो डिसाइड कराया जा रहा था general policy, general policy issues के द्वारा। ठीक है, इसको कंट्रोल करा गया था, मतलब इसने जो है कंट्रोल करा था फाइनेंसेस को लीग ऑफ नेशंस के, एंड इसके पास पावर भी थी चेंज करने के लिए पीस ट्रीटी को। स्पेशल फंक्शन जो असेंबली के वो इंक्लूड करते थे एडमिशन नए नए मेंबर्स का, periodical election non members, non permanent members का काउंसिल के, election with the council of जजेस ऑफ द परमानेंट कोर्ट और कंट्रोल ऑफ द बजट वगैरह। प्रैक्टिस में बात करें तो जो असेंबली थी वो जनरल डायरेक्टिंग फोर्स थी लीग एक्टिविटीज़ की। अब permanent court of international justice की बात करें तो ये एक सेटअप था हेग में, मतलब नीदरलैंड्स में। इसका मैंडेट जो था वो डील करना था only with the legal dispute जो कि स्टेट के बीच में हो रहे थे और ना ही पॉलिटिकल डिस्प्यूट्स। ये जो था इसमें पंद्रह जजेस थे, कई सारे डिफरेंट नेशनैलिटी के। इसने कंटिन्यू करा फंक्शन करना today as a part of United Nations के तौर पे अभी भी काम करती है एंड जानी जाती है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के नाम से। सेक्रेटेरिएट की बात करें तो इसको सेटअप करा गया था एक सपोर्ट यूनिट के तौर पे और हैंडल करा था ये पेपर वर्क, फॉर्मुलेशन, रिपोर्ट्स वगैरह का और प्रिपेयर कर रहा था एजेंडा भी। कमीशन और कमिटीज़ की बात करें तो कमीशन को सेटअप करा गया, हर एक कमेटी डील करती थी एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम से। एग्जाम्पल जो है इंपॉर्टेंट कमीशन के वो आपको कमीशन फॉर हैंडलिंग इश्यूज मिल जाएंगे regarding mandates, disarmament, military affairs वगैरह। दूसरी तरफ इंपॉर्टेंट कमिटीज़ वो सारी जो डील करती थी एरियाज ऑफ हेल्थ, लेबर, आपका women rights, drugs, child welfare वगैरह। अब देखिए इवैल्यूएशन की बातें करते हैं performance of League of Nations के, तो डिटरमाइन करने के लिए सक्सेस या फेलियर लीग ऑफ नेशंस का हम सिर्फ एनालाइज कर सकते हैं इसकी परफॉर्मेंस को, है ना। अगर आप देखें दो मेजर एम्स से रिलेट करके लीग के, जो कि हमने आपको पहले बताया है, अगर जो है परफॉर्मेंस लीग ऑफ नेशंस की वो समराइज करेंगे तो आप ये कह सकते हैं कि ये फेल कर गई, है ना, रिस्पेक्ट टू इट्स एम। अपने एम को पूरा करने में, अपने रेजोल्यूशन जो था इसका इंटरनेशनल डिस्प्यूट वगैरह का इंश्योर करने में, पीसफुल वर्ल्ड, इसमें ये फेल हो गई। बट जो है इसने इंपॉर्टेंट वर्क भी किया सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए पूरे वर्ल्ड में, स्पेशली जो वर्क करा गया इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा toward welfare of the workers and contribution of League of Nations for rehabilitation of the refugees of the World War One war was commendable. <clears throat> सक्सेस की अगर हम बात करें लीग ऑफ नेशंस की, तो देखिए ये दो तरीके से सक्सेसफुल रही है। इकोनॉमिक एंड सोशल वर्क हुआ इसके कमीशन और कमेटीज़ के माध्यम से। जो हमारा इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, आईएलओ जो है, ये पहला सबसे मोस्ट सक्सेसफुल रहा। जो गोल्स थे आईएलओ के, उसमें आपको ये चीज़ें थी कि fixing maximum number, maximum working days, ठीक है, मैक्सिमम वर्किंग डेज वगैरह को फिक्स कर दीजिए, मिनिमम वेजेस को फिक्स कर दीजिए, इंश्योर करिए कि जो मेंबर नेशंस हैं वो प्रोवाइड कर रहे हैं unemployment benefit old age pensions के लिए, है ना। ये वर्क, इसका जो वर्क था इंक्लूड करता है information dissemination with respect to performance कई सारे डिफरेंट मेंबर नेशंस की, पुश करने के लिए गवर्नमेंट को फॉर एक्शंस के लिए, एक्शंस के लिए in the area of welfare of the workers. फिर रिफ्यूजी ऑर्गेनाइजेशन बताएँ तो इसने हेल्प करा प्रिजनर्स ऑफ वॉर को रशिया में, है ना, उनके घरों में आउटसाइड रशिया। इसने हेल्प करा नाइनटीन थर्टी थ्री में इसने हेल्प करा ज्यूज़ को जो भाग के गए थे, एस्केप करा था नाजी परसिक्यूशन को और रीसेटल हुए थे कई सारी डिफरेंट कंट्रीज़ में जहाँ पे वो सेफ थे। अब हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो इसने अच्छा काम करा था फाइंड करने में कॉजेज डिफरेंट एपिडेमिक्स के। ये स्पेशली सक्सेसफुल रहा था कॉम्बैट करने में टाइफस एपिडेमिक को रशिया में, जिसका खुद का पोटेंशियल था स्प्रेड करना रेस्ट ऑफ द यूरोप में। फिर मैंडेट कमीशन की बात करें तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी मॉनिटर करना गवर्नेंस को टेरिटरीज के, जो कि दिए गए थे मेंबर नेशंस को एक मैंडेट के तौर पे, मतलब मैंडेट मतलब फॉर्मर कॉलोनी जो थी ऑटोमन एम्पायर और जर्मनी की। एक जो सेपरेट कमीशन रहा था उसको जो है सेटअप करा गया था सुपरवाइज करने के लिए गवर्नेंस को सार में। फिर ये जो है काफ़ी जो है एफिशिएंट रहा ये भी और सक्सेसफुली इसने हेल्ड करा प्लेबिसाइट वहाँ पे 1935 में। प्लेबिसाइट के बाद सार जो है वो रिटर्न कर गया जर्मनी। ऑल्दो जो मैंडेट्स कमीशन थे वो अच्छे से काम कर रहे थे। या आप आर्ग्यू कर सकते हो कि इसने कुछ ज़्यादा नहीं करा against colonisation in former African colonies जो कि कन्वर्ट हुई थी मैंडेट्स में। मैंडेट जो था वो प्रिपेयर करा जा रहा था इंडिपेंडेंस के लिए, बट जो कमीशन थी वो फेल करके इसे इंश्योर करना कि जो कॉलोनियल पावर्स हैं वो प्रोवाइड करती हैं पार्टिसिपेशन के लिए लोकल्स के गवर्नेंस में मैंडेट्स की। फिर रेजोल्यूशन की बात करें माइनर इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स की, तो यहाँ पे जो लीग है उसके पास जो है काफ़ी बेकार जो है बुरे रिलेशन पार्शियल काफ़ी जो है बैड पार्शियल सक्सेस रही। I am so sorry, league के पास जो है वो पार्शियल सक्सेस रही। इसने फोर्स करा ग्रीस को पे करने के लिए कंपनसेशन बुल्गेरिया को, जब जो फॉर्मर मतलब जो आपका ग्रीस है उसने इन्वेड कर दिया बुल्गेरिया को। जो लीग है उसने डिसाइड करा ब्रिटेन के फेवर में जब टर्की ने स्टार्ट करा क्लेम करना मौस, मोसुल प्रोविंस को, जो कि मैंडेट थी ब्रिटेन की। लीग ने सॉल्व करा टेरिटोरियल डिस्प्यूट को पेरू और कोलंबिया के बीच में। एशिया 1921 की बात है जब यहाँ पे डिस्प्यूट हो रहा था अपर सिलेसिया के रिगार्डिंग, जो कि इंडस्ट्रियल रीजन था। जर्मनी और पोलैंड के बीच में जब ये डिस्प्यूट हो रहा था तो लीग ने सक्सेसफुली जो है वो दोनों ही पार्टीज को एक सेटलमेंट के पे ला के रखा और अपर सिलेसिया को जो है वो पार्टीशन कर दिया गया दो हिस्सों में। कंक्लूजन बताएँ तो इसमें से कोई भी डिस्प्यूट जो है वो थ्रेटन नहीं करा वर्ल्ड की पीस को। हालाँकि जब भी एक मेजर पावर जो है इन्वॉल्व होती थी तो डिसीजन जो लीग का था हमेशा उस मेजर पावर की तरफ झुक जाता था। अब देखिए फेलियर या कॉजेस की बात करें इनएफेक्टिवनेस के लीग ऑफ नेशंस की, तो पहला है कि एक एलीस ऑर्गेनाइजेशन था। लीग ऑफ नेशंस जो है वो आप देख सकते हो एक ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे एलीट पीपल का, एटलीस्ट एलीट पावर्स का, स्पेशली हमारा जो फ्रांस और ब्रिटेन थी उस वक्त सेटअप करी गई थी इम्प्लीमेंटेशन के लिए अनजस्ट पीस ट्रीटीज जो फेल कर गई सेटिस्फाई करना सारे ही नेशंस को। फिर टर्की और इटली दोनों ही जो है डिससेटिस्फाई थे पीस ट्रीटीज के के साथ में। वह जो टर्की था वो अग्रीव था टेरिटरीज जो है वो था टेरिटरीज पे, इसने कंसिडर करा एक इन एनेबल जो है वो inalienable being handed over to Greece Italy. Italy जो था वो डिससेटिस्फाई था क्योंकि उसको वो सारी टेरिटरी नहीं मिली थी जिसको वो प्रॉमिस करी गई थी 1915 में, है ना, कि भैया आइए वॉर में तो हम आपको ये सारी टेरिटरीज देंगे। फिर पीस ट्रीटी जो है वो साइंड हो रही थी, वो अगेंस्ट थी प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन के, जैसे कि मिलियंस ऑफ जो जर्मन्स थे वो पीस ट्रीटीज के बाद उन्होंने रिसाइड करा जर्मनी के बाहर चेकोस्लोवाकिया में और पोलैंड में। सिमिलरली कई सारे जो टर्क्स थे वो अब जो है वो रेसिडेंट्स बन गए थे ग्रीस के। फिर कॉन्फ्रेंस ऑफ एम्बेसडर्स की बात करें तो ये जो बॉडी है इसे सेटअप करा गया था एक टेम्प्रेरी बॉडी के तौर पर रिजॉल्व करने के लिए डिस्प्यूट वगैरह regarding peace treaties until League of Nations was setup and बनाया था इसे फुली फंक्शनल भी, बट इसने कंटिन्यू करा एग्जिस्ट करना इवन फॉर्मेशन ऑफ लीग के बाद भी। इसने हर्ट करा लेजिटिमेसी को और अथॉरिटी को लीग ऑफ नेशंस की। तो एट टाइम जो कॉन्फ्रेंस ऑफ एम्बेसडर थी वो ओवर रूल कर देती थी लीग का डिसीजन। जैसे कि केस हुआ था एक कॉर्फ्यू इंसिडेंस का 1923 में, जिसमें जो है इन्वॉल्व कर रहे थे मुसोलिनी, इटली और ग्रीस। फिर फेलियर देखिए डिसआर्मामेंट का भी हुआ। ये सिर्फ जर्मनी था जिसको डिसआर्म कर दिया गया था ट्रीटी ऑफ वर्सलीज के अंदर। लीग फेल कर गई कन्विंस करना बाकी सारी मेजर पावर्स को डिसआर्म करने के लिए। ब्रिटेन और फ्रांस जो थे वो नहीं चाहते थे सेल्फ डिसआर्मामेंट, और जब जो है वर्ल्ड डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस हुई 1932-33 में तो हिटलर ने डिमांड करा इक्वालिटी हो आर्मामेंट की फ्रांस के साथ में, बट फ्रांस ने रिफ्यूज कर दिया इसको क्योंकि उसे डर था कि जर्मनी जो है वो बन जाएगा इक्वल मिलिट्री पावर और जल्द ही इमर्ज होकर आ जाएगा थ्रेट के तौर पे उसके फ्रंटियर्स पे। हिटलर जो है उसने यूज़ करा इसे एक एक्सक्यूज़ के तौर पे क्विट करने के लिए वर्ल्ड डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस को। जल्द ही जो है इसने डिनाउंस कर दिया लीग ऑफ नेशंस को और बनाया जर्मनी को quite it as well as well. अच्छा, मॉकरी की बात करें कलेक्टिव सिक्योरिटी की, तो जो लीग ऑफ नेशंस थी वो फेल करके चेक करना किसी भी तरह का वायलेशन फ्रंटियर्स पे जो कि स्टैब्लिश हुआ था वर्ल्ड वॉर वन के बाद अपने पीस ट्रीटीज के माध्यम से। फिर 1923 रेजोल्यूशन की बात करें तो इसने अलाउ कर दिया हर एक मेंबर को कि वो फ्रीडम है उसे डिसाइड करने का कि अगर वो चाहता है कंट्रीब्यूट करना किसी मिलिट्री रिसोर्सेज में active, activation of collective security clause के टाइम पे या नहीं। इसने लिटरली जो है नलिफाइड कर दिया रिस्पॉन्सिबिलिटी को कि जो मेंबर नेशंस हैं उनकी ड्यूटी है चेकअप करना किसी भी तरह का एक्ट वॉर का by any other member nation.
फिर देखिए फेलियर भी हो गया था जेनेवा प्रोटोकॉल का 1924 के। तो ब्रिटेन और ब्रिटिश और जो फ्रेंच गवर्नमेंट थी, उन्होंने प्रपोज करा एक जेनेवा प्रोटोकॉल को। इसने प्रोवाइड करा कंपलसरी आर्बिट्रेशन डिस्प्यूट्स के लिए। इसने कमिट करा लीग ऑफ नेशंस मेंबर्स को कि वो आए और इमीडिएट मिलिट्री लेट कर एड दें विक्टिम को अग्रेशन के, एंड एम का था इसका कि वो जनरल डिसआर्मामेंट भी हो। जेनेवा प्रोटोकॉल में क्या था कि जो मेंबर स्टेट थी वो डिक्लेयर करती थी खुद को ready to consent to important limitation of the sovereignty in favour of League of Nations. But USA ने कंडेम्ड करा प्रपोजल को क्योंकि उसकी जो पॉलिसी था आइसोलेशन की उस वजह से। और जल्द ही जो है बाद में क्या हुआ, कंजर्वेटिव गवर्नमेंट जो ब्रिटेन में थी उसने भी विड्रॉ कर, विड्रॉ कर लिया ब्रिटिश का सपोर्ट प्रोटोकॉल से। दस प्रोटोकॉल कभी रेटिफाइड हो ही नहीं पाया। अब अगर इकोनॉमिक क्राइसिस की बात करें जो उन्नीस सौ उनतीस में आई थी, इसकी वजह से पॉवर्टी आ गई थी, अनएम्प्लॉयमेंट और बढ़ता चला जा रहा था। राइट विंग गवर्नमेंट जो है वो पावर में आ गई थी पूरे वर्ल्ड में। ये जो गवर्नमेंट थी वो ज़्यादा अग्रेसिव थी, वायलेटेड थी लीग लीग कन्वीनियंट के लिए। एग्जाम्पल बात करें, जापान ने इन्वेड कर लिया था मैंचूरिया को 1931 में, अबासिनिया को इन्वेड कर लिया गया था इटली के द्वारा 1935 में। स्पेनिश सिविल वॉर जो 1936 की थी उसने मिलिट्री इंटरवेंशन देखा मुसोलिनी और हिटलर के द्वारा in favour of France. Japan ने इन्वेड कर लिया चाइना को उन्नीस सौ सैंतीस में और हिटलर ने एनेक्स कर लिया ऑस्ट्रिया को 1938 में। सारे केसेस में जो लीग थी उसने प्रूव करा कि वो पावरलेस है और फेल कर गई चेक करना मिलिट्री अग्रेशन को। जापानीज इन्वेशन के केस में मैंचूरिया में 1931 में जो डिसीजन था लीग का वो ये था कि जापानीज जो है वो इवैक्यूएट करें मैंचूरिया को। जापान ने रिजेक्ट कर लिया इसको और डिसीजन और कंसिक्वेंटली विड्रॉ कर लिया लीग से 1933 में। मिलिट्री इकोनॉमिक सैंक्शन जो कि अगेंस्ट थे जापान के, वो ने डिस्कस नहीं करे गए even as Britain and France जो थे वो इकोनॉमिक स्ट्रेस में थे अपने ग्रेट डिप्रेशन की वजह से। सिमिलरली क्या हुआ कि जब अबैसिनिया ने अपील करा लीग से against the Italian aggression of 1935, तो लीग ने अप्लाई कर दिया सैंक्शन, बट सिर्फ हाफ, मतलब आधे दिल से करा, आधे मन से करा। इटली जो था अभी अभी भी अलाउ कर, उसको अलाउ था कि वो इंपोर्ट कर सकता है इंपॉर्टेंट गुड्स को, जैसे कि कोल, ऑयल, स्टील वगैरह को, और दस जो है वो सैंक्शन जो है वो फेल कर गए कोर्स करना इटली को विड्रॉ करने से अबैसिनिया से। आगे देखते हैं, तो देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो काफ़ी क्लियर हैं, है ना, इन डिस्कशंस के माध्यम से कि कुछ इम्पैक्ट पड़े इकोनॉमिक क्राइसिस जो 1929 के आई थी उसमें वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे कुछ इम्पैक्ट्स पड़े। जैसे कि देखिए एक rigid right wing government specially fascist का जो आपका रिजाइम था जापान में, इटली और जर्मनी वगैरह में, उसने बेनिफिट ले लिया वर्ल्ड के इकोनॉमिक क्राइसिस का, क्योंकि जानते थे कि इकोनॉमिक कंसर्न्स की वजह से important league members Britain, France वगैरह जो है वो एक्ट नहीं करेंगे।
ब्रिटेन, फ्रांस, यूएसए वगैरह जो है उन्होंने फॉलो करी पॉलिसी अपीसमेंट की इस फेसिस्ट रिजाइम के अगेंस्ट, ताकि प्रिवेंट करें भैया वॉर को, है ना। ये जो है ये आ, ये था प्रूफ करा था डिजास्ट्रियस और एक मेजर रीजन था फैसिस्ट रिजाइम के लिए बनने के लिए ग्रेजुअली पावरफुल इनफ चैलेंज करने के लिए वर्ल्ड की पीस को। साथ ही साथ ये भी क्लियर था कि हर जो एक नेशन है, जैसे कि आपका प्रोपोनेंट्स हो गए लीग वगैरह के, वो कंसर्न है अपने खुद के इकोनॉमिक इंटरेस्ट से, है ना, be it the US policy of isolation और the British abandon of the Geneva protocol. जो मेजर पावर्स हैं वो चाहती नहीं थी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी लें कि that would not bring any direct territorial economic gains. Even जो ब्रिटेन फ्रांस वगैरह हैं वो भी जो थे वो हैम पे थे अफेयर्स के लीग के, है ना। ये भी जो है एक्ट नहीं कर रहे थे जब इन्होंने जो है ये नहीं पाया सपोर्ट वगैरह दूसरे कुछ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट और मिलिट्री पावर्स का, जैसे कि आपका यूएसए हो गया, यूएसएसआर वगैरह हो गया। फिर आपका नेशनल इकोनॉमिक कंसर्न और पॉलिटिकल बेनिफिट जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन गए वर्ल्ड पीस से ज़्यादा। अब लीग ऑफ नेशंस जो थी वो एक ट्रूली रिप्रेजेंटेटिव ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी, है ना, इसमें लिमिटेड मेंबरशिप थी, इसकी वजह से कई ज़्यादा लैक होता था फंड्स वगैरह का लीग के वर्क में। तीन मेन जो वर्ल्ड पावर्स थी आपकी आपकी नेमली यूएसए, यूएसएसआर और जर्मनी वगैरह, देखिए वो तो इसके मेंबर थे नहीं जब लीग जो है फॉर्म्ड हुई थी 1920 में तब। अच्छा, दस क्या हुआ कि ये बन गई ऑर्गेनाइजेशन फ्रेंच और ब्रिटिश का और लैक करने लगी legitimacy of being called a truly representative या फिर वर्ल्ड बॉडी। अब क्या कहते हैं, जर्मनी जो थी उसने एडमिट करा उन्नीस सौ छब्बीस में, और वाइल जो यूएसएसआर था उसने मेंबरशिप पाई 1934 में। अब क्या हुआ कि यूएसए ने कभी ज्वाइन नहीं करा लीग ऑफ नेशंस के, ना ही इसने जो है रेटिफाइड करा इसकी पीस ट्रीटीज़ को। वर्ल्ड वॉर वन के बाद में यूएस की जो पब्लिक थी उसने रिजेक्ट कर दिया वुड्रो विल्सन को और उनके चौदह पॉइंट्स को, और यूएस ने रिवर्ट बैक कर दिया इसकी पॉलिसी ऑफ आइसोलेशन को। रिपब्लिकन ने व्यू करा ये एलओएन को एक वर्ल्ड गवर्नमेंट के तौर पे, है ना, जो कि थ्रेट कर सकता है यूएस की नेशनल सोवरेनिटी और फ्रीडम को। अच्छा, ये नहीं चाहते थे कि वो इन्वॉल्व हो किसी भी फ्यूचर मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट में या फिर इन्वॉल्व हो किसी यूरोपियन अफेयर्स में। अब 1930 तक तक 1933 तक क्या हुआ कि जो जापान था उसके उसने क्विट कर दिया लीग ऑफ नेशंस को, और जल्दी जो है जब हिटलर एंड सून आफ्टर हिटलर के हिटलर की जर्मनी थी उसने भी लेफ्ट कर दिया लीग को। Thus on the eve of world war two जो लीग ऑफ नेशंस थी वो फेलियर समझ लीजिए कह सकते हैं, बर्बाद हो गई थी, फेलियर थी। समरी के तौर पे बताएं आपको तो लीग फेल हो गई इंप्लीमेंट करने में डिसीजन अपने डिस्प्यूट्स के लिए, जहां पे वर्डिक्ट जो लीग का था वो अगेंस्ट था मेजर पावर्स के। अग्रेसिव रिजाइम जैसे कि आपका जापान, इटली और जर्मनी वगैरह डिफाइड कर रहे थे लीग को, ब्रिटेन फ्रांस वगैरह जो है उनके पास कुछ नहीं था देने के लिए लीग को। इकोनॉमिक क्राइसिस 1929 की ये भी रिस्पॉन्सिबल है इसी तरीके में। कॉन्फ्रेंस वगैरह जो एम्बेसडर की थी उसने भी अंडरमाइन करा लीग की अथॉरिटी। इंपॉर्टेंट पावर्स आपकी जर्मनी, यूएस, यूएसआर वगैरह जो है उसके मेंबर वगैरह, वो लीग जो है उसने कन्वेंट को जो लीग थी उसे उसने कन्वेंट करा, league convent was weak and इसने फेल भी कर दिया प्रोवाइड करने के लिए रियल कोलैबर आपका कलेक्टिव सिक्योरिटी को।
अब देखिए हम यहाँ पे देखिए इम्पैक्ट है ना, इम्पैक्ट क्या रहा इस जो ये फेलियर हुआ लीग ऑफ नेशंस का उसका। देखिए धीमे धीमे क्या था, स्मॉल स्टेट जो थी उसने अपना फेथ लॉस कर दिया लीग ऑफ नेशंस से अपने इनएक्शन की वजह से अगेंस्ट अग्रेशन जो कि मैंचूरिया और अबैसिनिया में हुआ था। फेसिस्ट रिजाइम इनकरेज बढ़ इनकरेज हो गए, हिटलर बन गया कॉन्फिडेंट वायलेट करने के लिए ट्रीटी ऑफ वर्सलीज को, और वर्ल्ड वॉर टू जो है वो प्रिवेंट आप नहीं कर सकते थे, ये हालत आ गई थी। अब देखिए अगर हम कंपैरिजन की बात करें यूएन और लीग ऑफ नेशंस के, तो यूनाइटेड नेशंस में इसको सेटअप किया गया था 1945 में वर्ल्ड वॉर टू के बाद में, वही जगह League of Nations world war one के बाद में 1920 में सेटअप हुई थी। यूनाइटेड नेशंस में यूएन चार्टर है, लीग में लीग कॉन्वीनेंट है। यूनाइटेड नेशंस में आपका एक्टिव यूएस और यूएसआर था, वहाँ पे नहीं था। यूएन जो है डोमिनेट करी गई है यूएस और रशिया के द्वारा, वही जगह लीग ब्रिटेन और फ्रांस के द्वारा डोमिनेट करी गई थी। यूएन जो है उसमें यूएन चार्टर बेस्ड है प्रपोजल्स पे यूएस, यूएसएसआर, चाइना और ब्रिटेन के। वही जगह लीग जो है वो अपना कन्वेनेंट ड्रॉ करती थी यूएस, ब्रिटेन और फ्रांस और रशिया के तौर पे, एक वाज नॉट इनवाइटेड है ना, जो कि मतलब जो है drawn up by US, Britain and France as Russia was not invited by the treaty of Versailles. देखिए यूएन का एम होता है वर्ल्ड पीस प्रोवाइड करना, प्रोटेक्शन वगैरह प्रोवाइड करना, सारे ही ह्यूमन राइट्स का सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना। लीग ऑफ नेशंस जो है वही जगह वो इंक्लूड नहीं करती राइट प्रोटेक्शन करना किसी भी इंडिविजुअल के। तो उसके बाद और भी कुछ है कि यूएन में देखिए वोटिंग राइट्स आपको मिलेंगे यूएनएससी में, है ना, नीड टू बी अन ये यूनिनैमस होने चाहिए एक डिसीजन के लिए टू टेक अफेक्ट। और वही जगह लीग है, लीग की जो सिक्योरिटी काउंसिल है वो यूनिनैमस होने चाहिए, है ना। मतलब यहाँ पे क्या है कि यूएन में voting is voting in UNSC मतलब United Nation Security Council need not need not to be unanimous, ठीक है, यूनानिमस नहीं होने चाहिए, वही जगह लीग ऑफ नेशन में होने चाहिए। फिर परमानेंट मेंबर्स जो यूएन के हैं, यूएनएससी के हैं, वो हैं आपके यूएसए, फ्रांस, ब्रिटेन, रशिया और चाइना। नंबर जो नॉन परमानेंट मेंबर्स का है वो आपका दस है, जो कि दो साल के लिए इलेक्ट करे जाते हैं। और वही जगह जो परमानेंट मेंबर्स लीग के थे वो आपके फ्रांस, ब्रिटेन, जापान और इटली थे। नंबर जो था नॉन परमानेंट मेंबर्स का वो था नौ उन्नीस सौ छब्बीस तक और चार था उन्नीस सौ बीस में। इसको इलेक्ट करा गया जाता था तीन सालों के लिए। अब ये सारी बातें हमने करी। अब हम देखें कुछ हम सिमिलैरिटीज़ की भी बात कर लें यूएन और एलओएन के बीच में। तो कॉमन एम जो वर्ल्ड पीस का है और सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का है, ये दोनों का तो है ये लीग ऑफ नेशंस और यूनाइटेड नेशंस का। फिर वेटो पावर मेंबर की और सिक्योरिटी काउंसिल की, फिर लैक है परमानेंट आर्मी का अपनी खुद की, और डिपेंडेंस है ये मेंबर्स के कंट्रीब्यूशन पे ट्रूप्स के। कॉमन वीकनेस देख लें तो क्रिटिसिज्म है कि ये टूल है सुपर पावर का, प्रो वेस्ट है, है ना, ये सुपर विंड है टू पावरफुल इंडिविजुअल नेशंस के लिए। फाइनेंशियल डिपेंडेंसी इनकी यूएस और यूरोप से रहती है। यूएन जो है वो मेनली डिपेंडेंट यूएस पे है फंडिंग के लिए, वाइल जो लीग ऑफ नेशंस है वो डिपेंडेंट था ब्रिटेन और फ्रांस पे।
आगे बढ़ते हैं। देखिए वर्ल्ड जो रहा 1919 से लेके 1923 तक के लिए, तो सबसे पहले हम बात करेंगे टर्किश नेशनलाइजेशन की। टर्की काफ़ी जो है दुख में था, खुश नहीं था, है ना, इटली के साथ में जो Italy sorry treaty of Sevres के साथ में जो कि 1920 में साइन हुई थी, इसने अपना बहुत सारा जो है वो टेरिटरी लूज कर दी थी ग्रीस को। कई सारे टर्क जो थे वो अपने आप को ऑक्यूपेशन के अंदर पा रहे थे डी ग्रीस के। इसकी वजह से नेशनलिज्म का राइज हुआ और मुस्तफ़ा केमल जो है उन्होंने फोर्स करा ग्रीस को out of the occupied territories. फिर सेकंड देखिए Italian unhappiness with peace treaties. ठीक है, इटली भी काफ़ी अनहैप्पी था इंटरनेशनल गेन से, है ना, जो इनको वही बताया ना प्रॉमिस तोड़ा इनसे, तो ये वाला मसला था थोड़ा। इटली ने जो है बॉम्ब कर दिया ग्रीस को और कॉर्फू वगैरह जो है ऑक्यूपाइड भी कर लिया, और इसने जो है वो उसे तभी छोड़ा जब ग्रीस ने पे करा कंपनसेशन जो कि डिमांड करा गया था इटली के द्वारा। फिर देखिए तीसरा पॉइंट क्या लिखा है, यूएस वॉर डेप्ट टू यूरोप। तो यूएस ने देखिए बेनिफिट हुआ बहुत ज़्यादा उससे मिला वर्ल्ड वॉर वन से ना, आर्म वगैरह बेच के और एलीट पावर्स को लोन वगैरह दे के बाद में। फिर देखिए क्वेश्चन ऑफ जर्मन रेपरेशंस। अब ये देखिए ना ब्रिटेन फ्रांस जो थे वो इकोनॉमिक स्ट्रेस में थे, है ना, इनको रीपे करना था यूएस का डेप्ट। तो अब इन्होंने क्या करा, देखिए ये इन्होंने इन्वेस्ट भी किया था कई सारा पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन में वर्ल्ड वॉर के बाद। तो जर्मन्स ने देखिए खुद को डिवास्टेट करा वॉर से, है ना, और हम इसे काफ़ी डिफिकल्ट भी पाया क्योंकि उसको बहुत पैसा देना था, यूएस से लोन वगैरह ले लिया, है ना, और इन्होंने सारे पावर्स ने अपना थोप दिया, तो यूएस देखिए बढ़ता चला गया, यहाँ पे यूएस को प्रॉफिट होता चला जा रहा है, है ना, और बाकी सारे जो है वो धीमे धीमे झुक ही रहे हैं। फिर रशियन सिविल वॉर की बात करें, देखिए जो 1918 से 20 तक के लिए चली, आखिरी वाला पॉइंट ये देखिए, तो जब बोल्शेविक जो है पावर में आ गए तो उन्होंने कोशिश करी एक्सपोर्ट करना कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन को, है ना, सारे वर्ल्ड में अपना एजेंडा वगैरह स्प्रेड करके कम्युनिस्ट का सारी कंट्रीज़ में। तो ये इसकी वजह से क्या हुआ कि रशिया ने जो है अर्न कर दी hostility of most countries being democratic regimes. और रशिया में क्या था, लेनिन ने डिसॉल्व कर दी असेंबली को जो फॉर्म हुई थी through democratic elections after the revolution and usurped करी पावर इस्टेब्लिश करके एक कम्युनिस्ट रिजाइम को। इसकी वजह से एक बड़ा कॉज बन गया रिसेंटमेंट का ग्रुप के बीच में जो चाहते थे डेमोक्रेसी। फिर वेस्टर्न जो नेशंस थे और जापान ने देखिए अपनी फोर्सेस भेजी लड़ने के लिए बोल्शेविक से रशियन सिविल वॉर में, जो कि फॉट हो रही थी बिटवीन बोल्शेविक एंड कुछ दूसरे ग्रुप्स जैसे कि वाइट्स वगैरह के बीच में। जो कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन था वो फेल हो गया पूरे ही आ, आ, बाकी सारे यूरोप में, बट ये सक्सेसफुल रहा रशिया में क्योंकि वहाँ पे बोल्शेविक जो थे वो सिविल वॉर जीत गए थे। अब आगे बढ़ें तो देखिए अटेम्प्ट्स क्या रहे वर्ल्ड वॉर वन के बाद में इंप्रूव करने के लिए इंटरनेशनल रिलेशन को। सबसे पहला लीग ऑफ नेशंस मैंने बताया अच्छे से, लीग ऑफ नेशन को 1920 में सेटअप करा गया था बनाने के लिए। फिर आपका एंग्लो रशियन ट्रीटी करी गई थी 1921 में। तो देखिए जब रशियन वॉर हो गई, रशियन सिविल वॉर हो गई, तो यहाँ पे एक एटमॉस्फेयर था रिकंसिलेशन का ब्रिटेन और रशिया के बीच में। कम्युनिस्ट जो रेवोल्यूशन था वो फेल कर गया पूरे यूरोप में, और जो वेस्टर्न पावर थी वो भी फेल करके डिफीट करने के लिए बोल्शेविक को रशिया सिविल वॉर में।
रशिया एग्जॉस्टेड था सिविल वॉर से, उसने अब डिज़ायर कर रहा था इन्वेस्टमेंट मिले कहीं से, रिकंसिलेशन मिले ब्रिटिश के साथ में। फिर देखिए तीसरा वॉशिंगटन कॉन्फ्रेंस की बात करें तो 21-22 में ये हुआ कि वॉशिंगटन कॉन्फ्रेंस हुई यूएस के द्वारा चेक करने के लिए increasing Japanese influence Far East में। तो वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे जो जापान था वो लेकर आया एक साइड में एलीट पावर्स को और इसने जो है सीज कर दिया किंशाओ आइलैंड को और शातुंग प्रोविंस को चाइना की। इसने जो है ऑक्यूपाई कर लिया सारी जर्मन पैसिफिक आइलैंड को भी। दस वर्ल्ड वॉर वन के बाद में जापान जो था वो इमर्ज होकर आया एक राइवल के तौर पे यूएस का पैसिफिक में और जो है इसने अब आज आज क्या है, आज की डेट में क्या है, आज की डेट में उसकी अलाई कंट्री है और इसने जो है वो डेवलप करा एक स्ट्रॉन्ग नेवी विद जो कि थ्रेट कर सकती थी यूएस के इंटरेस्ट। दो जो वॉशिंगटन कॉन्फ्रेंस थी, यूएस चाहता था प्रिवेंट करना वॉर एक नेवल रेस जापान के साथ में। इसके बाद क्या हुआ कि जो कॉन्फ्रेंस थी इसने अग्री करा कि जो जापान है वो विड्रॉ करेगा किंशो और आइलैंड, किंशो आइलैंड से और शांतिंग प्रोविंस से चाइना की। बदले में जापान जो है उसको अलाउ करा जाएगा रिटेन करना जर्मन पैसिफिक आइलैंड्स को। साथ ही ब्रिटेन, फ्रांस और यूएस ने अग्री करा कि वो बिल्ड नहीं करेंगे कोई भी naval base within the striking range of Japan. Neutrality जो चाइना की थी उसे गारंटी करा गया यूएस के द्वारा, जापान, ब्रिटेन और फ्रांस के द्वारा भी। साथ ही सारी पार ने अग्री करा कि वो रिस्पेक्ट करेंगे एक दूसरे के पोजेशंस फार ईस्ट में। अग्रीमेंट जो है वो प्लेस करा था लिमिट्स नेवल फ्लीट्स पे यूएस की। ब्रिटेन और जापान जिनकी नेवी जो थी वो in ratio five is to five is to three में थी और that is Japanese जो नेवी थी वो आपका थ्री फिफ्थ थी size of Britain and US की नेवी के। फिर हम बात करें कुछ इम्पैक्ट के जो कि पड़े वॉशिंगटन कॉन्फ्रेंस से, तो देखिए जापान इमर्ज होकर आया सुपर पावर के तौर पे पैसिफिक में, क्योंकि ऑल्दो इसका जो साइज था इसकी नेवी का वो थ्री फिफ्थ था ब्रिटेन और यूएस से, बल्कि जापानीज नेवी लेकिन कंसंट्रेटेड बहुत ही पैसिफिक में, वाइल ब्रिटेन और यूएस की नेवी स्प्रेड आउट थी सारी लोग ओशंस में। जब यूएस ने रिफ्यूज़ कर दिया इंटरवेन करना जापान के अगेंस्ट, तो जो जापान था उसने इन्वेड कर लिया चाइना को नाइनटीन थर्टीज़ में। तो ब्रिटेन और फ्रांस जो थे उन्होंने भी एक्ट नहीं करा क्योंकि उन्होंने रियलाइज़ कर दिया था कि बिना यूएस के ये सफ़र कर जाएंगे बहुत लंबा लॉस, लॉस है ना, इन्वॉल्व करके वॉर में जापान के साथ। फिर देखिए हम जिनोवा कॉन्फ्रेंस की बात करें जो कि 1922 में हुई, तो ये ब्रिटिश के, ब्रिटेन के द्वारा जो है वो करी गई सॉल्व करने के लिए कुछ प्रॉब्लम्स को, जैसे कि फ्रांस जर्मन हॉस्टैलिटी को, वॉर डेब्ट जो कि यूएस का था वो, मतलब यूएस ने डोल्ड आउट करा लोन्स को, एलीट पावर्स को, है ना, जो थे वो लौटा नहीं पा रहे थे, उसकी बात है। फिर ब्रिटेन चाहता था इस्टेब्लिशमेंट करना डिप्लोमेटिक टाइज का रशिया के साथ में। फिर रिजल्ट देखिए जनवा कॉन्फ्रेंस का ये रहा कि फेल कर गई ये भी रिजॉल्व करना प्रॉब्लम्स फ्रेंच, क्योंकि फ्रेंच ने डिमांड कर दिया था फुल रिपरकशन जर्मनी से, साथ ही साथ यूएस ने रिफ्यूज़ कर दिया था अटेंड करना कॉन्फ्रेंस को, डिमांड करना फुल पेमेंट सारे लोन्स का। जो जर्मनी थी उसने विड्रॉ कर लिया कॉन्फ्रेंस से क्योंकि लैक ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी शोन करी गई थी फ्रांस के द्वारा on the question of war repercussions.
रशिया ने लेफ्ट करा कॉन्फ्रेंस को क्योंकि ब्रिटेन ने डिमांड कर दिया था कि जो बॉल्शेविक हैं वो पे करें वॉर का डेब्ट जो कि इनकर्ड करा जा रहा है सिसारिस रिजाइम के द्वारा वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे। इम्पैक्ट देखिए ये रहा जेनेवा कॉन्फ्रेंस का कि जर्मनी रशिया ने साइन कर लिया एक सेपरेट एग्रीमेंट जिसे कहते हैं रपालो एग्रीमेंट 1922 में, थ्रू विच इन्होंने कैंसिल कर दिया किसी भी तरह का वॉर रिपरेशंस, है ना, जो एक दूसरे को देना है वो। फ्रांस ने ऑक्यूपाइड कर लिया रोहर को 1930 में। और अब डाविस डाविस प्लान की बात करें, डेव्स प्लान की, ये देखिए यहाँ पे D A W E S Dawes plan की बात करें 1924 वाले की, तो ये प्लान का जो है वो एम था सॉल्व करने में प्रॉब्लम फ्रेंच ऑक्यूपेशंस की रूहर में और कॉन्सिक्वेंटली कॉन्सिक्वेंट गैलोपिंग इन्फ्लेशन और ह्यूज आपका ह्यूज डेप्रिसिएशन जर्मन फ्रैंक की, ठीक है। यूएस ने जो है लिया यहाँ से लीड लेना शुरू करा और डॉन्स प्लान के अंदर ये अग्री कर दिया कि जो जर्मनी है वो पे करेगा एनुअली जो भी जो है वो अफोर्ड कर सकती है और ये बन जाएगी जब तक ऐसी प्रॉस्पर्ड इनफ हो, जैसी होती जाएगी, जितना अफोर्ड करी जाए उतना पैसे देती जाए। बट यहाँ पे कोई भी डिक्रीज नहीं था टोटल अमाउंट में जर्मनी के, है ना। यहाँ पे जर्मनी जो थी वो भी पा रही थी यूएस से लोन रीबिल्ड करने के लिए जर्मनी को। साथ ही फ्रांस ने अग्री करा था विड्रॉ करने से के लिए फ्रॉम the Ruhr. जो डॉस प्लान था वो सक्सेसफुल था और जो जर्मन इकोनॉमी थी इकोनॉमी थी वो स्टार्ट कर रही थी रिकवर करना, क्योंकि जो यूएस का लोन मिल रहा था उसको उस वजह से। इंटरनेशनल रिलेशन देखिए इंप्रूव होने लगे डॉस प्लान के बाद में और इसने जो है वो ग्राउंड जो है बनाया फॉर लोकार्नो ट्रीटीज ऑफ 1925। अब देखिए यहाँ पे लोकार्नो ट्रीटीज की बात करते हैं, ये 1925 की जो है। अब जो मेन प्लेयर्स थे ना वो इसमें यहाँ पे ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी और इटली थे। जो माइनर प्लेयर्स थे वो पोलैंड, बेल्जियम और स्लोवाकिया थे। ये जो ट्रीटीज़ थी वो देखी गई एक डॉन के तौर पे एक नए एरा का, है ना, पीस और फ्रेंडशिप के तौर पे यूरोप में। इसके लोकार्नो ट्रीटीज़ के अंदर सिग्नेटरी नेशंस अग्री कर रहे थे कि वो रिकॉग्नाइज करेंगे फ्रंटियर्स को जो कि सेटअप करे जा रहे हैं पीस ट्रीटीज़ के द्वारा वर्ल्ड वार वन के बाद में। इसका मतलब ये हुआ कि जो नेशंस हैं उन्होंने प्रॉमिस करा कि वो अटैक नहीं करेंगे एक दूसरे को, अगर जो है वन एक, एक कोई नेशन अटैक करता है तो दूसरा नेशन जो है वो रेस्क्यू कर लेगा विक्टिम को अगेंस्ट द अग्रेसर। जर्मनी ने रिफर्म करा कि जो है ये कंटिन्यू करेगा रखना Rhineland demilitarise as per the treaty of Versailles. देखिए इसके इम्पैक्ट ये रहे कि ट्रीटीज़ जो है वो सेलिब्रेट करी गई यूरोप में as Locarno spirit of Locarno honeymoon between France and Germany. Germany को अलाउ करा गया एंटर करने के लिए लीग ऑफ नेशंस में 1926 में। यहाँ पे इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी भी थी यूरोप में और इन्वायरमेंट था फ्रेंडशिप का। और स्ट्रेसमैन जो आपका जर्मनी के थे और ब्रियांड फ्रांस के और चैम्बरलेन ब्रिटेन के, ये फ्रीक्वेंटली मिलते रहे उन्नीस सौ उनतीस तक। अब वीकनेस ये रही कि ब्रिटेन और जो जर्मनी थे उनको गारंटी नहीं मिली जर्मन फ्रंटियर पे पोलैंड और स्लोवाकिया के साथ में जो एरिया था जो कि प्रोन था मैक्सिमम ट्रबल का।
इग्नोर करके इस प्रॉब्लम को ब्रिटेन ने दे दिया एक इंप्रेशन की जो है ये इंटरवेन नहीं करेगा अगर जर्मनी अटैक करता है पोलैंड को या चेकोस्लोवाकिया को। लोकार्नो स्पिरिट जो है वो एक इल्यूजन थी क्योंकि आ, क्योंकि ये काफ़ी डिपेंडेंट थी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी पे which were even evaporated in 1929 old hostilities re surfaced हुई। केलॉग ब्रियार्ड पैक्ट 1928 का ये यूएस फ्रांस लेड इनिशिएटिव था और ज्वाइन करा गया था 65 नेशंस के द्वारा, जिन्होंने साइन करा था एग्रीमेंट डिनाउंस करने के, के लिए वॉर को एक इंस्ट्रूमेंट के तौर पे नेशन पॉलिसी के। इम्पैक्ट ये रहा कि इसका मतलब ये नहीं रहा कि बस मतलब it did not mean much, इसका कोई ज़्यादा मतलब नहीं रहा क्योंकि यहाँ पे जो है कोई भी मेंशन नहीं था सैंक्शन का अगेंस्ट एन अग्रेसर। जापान ने जो है वो साइन करा पैक्ट, बट जल्द ही जो है उसने अटैक कर दिया मैंचूरिया को 1931 में। आगे देखिए यंग प्लान के बारे में बताएँ तो देखिए यंग प्लान उन्नीस सौ उनतीस में रहा, कुछ ये जो है इसका एम था सेटल करना क्वेश्चन जर्मन के रिपरेशंस का। एज प्लान के अनुसार जो अमाउंट ऑफ मनी पे करा जा रहा था वो डिक्रीज करा गया 2000 मिलियन पाउंड से, पुराना 66 मिलियन था, अभी क्या था कि 2000 मिलियन पाउंड कर दिया गया था। ये किसके अंदर था? यंग प्लान के अंदर। अब हम कुछ बात करेंगे उन इवेंट्स की जो कि उन्नीस सौ उनतीस के बाद हुए, ठीक है। अब ये उन्नीस सौ उनतीस के बाद की बात है, टर्निंग पॉइंट रहा हमारी हिस्ट्री में। उन्नीस सौ उनतीस के बाद यूरोप ने देखिए स्टार्ट करना शुरू कर दिया ड्रिफ्ट करना सेकेंड वर्ल्ड वॉर की तरफ, और लोकार्नो स्पिरिट जो है उसको एंड कर दिया गया कई सारे इवेंट्स की वजह से जो कि हुए थे उन्नीस सौ उनतीस के बाद, है ना। डेथ हुई थी स्ट्रेचमैन की और क्या कहते हैं स्ट्रीसमैन की, वॉल स्ट्रीट की उन्नीस सौ उनतीस में, और हिटलर का राइज हो गया था पावर का उन्नीस सौ तैंतीस में, है ना, ये चांसलर बन गया था। तो हम इकोनॉमिक क्राइसिस जो उन्नीस सौ उनतीस की रही उसके बारे में बात करते हैं। इसकी वजह से क्या हुआ, हाई अनएम्प्लॉयमेंट हुआ जर्मनी में। 1932 तक यहाँ पे 6 मिलियन अनएम्प्लॉयड मैन हो गए थे जर्मनी में, है ना, काफ़ी दिक्कत हो गई थी। और जब नाजीज वगैरह बढ़ गए थे, जो फ्रेंच एटीट्यूड था जर्मनी की तरफ से वो हार्ड हो गया, एज नाजीज जो थे वो थ्राइव थे on the extreme nationalist propaganda, ये चाहते थे लेकर आना जर्मन एरियाज को एक रीच पे। फिर देखिए लॉसेन कॉन्फ्रेंस आई 1932 की, ये देखिए यहाँ पे आई। तो यहाँ पे ब्रिटेन और फ्रांस ने जो है फ्री कर दिया जर्मनी को पे करने से most of the remaining reparations को। ये करा गया बनाने के लिए, ये इसलिए करा गया क्योंकि काफ़ी डिप्रेशन बढ़ गया था यहाँ पे जो है छः जो मिलियन लोग थे वो अनएम्प्लॉयड थे जर्मन में 1932 तक। फिर वर्ल्ड डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस की बात करें तो वर्ल्ड डिसआर्मामेंट जो कॉन्फ्रेंस थी वो हुई उन्नीस सौ बत्तीस तैंतीस में। लीग ने जो है वो कन्वेंट करा कि सारे ही मेंबर जो हैं वो अग्री करेंगे डिक्रीज करने का आर्मामेंट को, बट ये सिर्फ जर्मनी था जो डिसआर्म करा गया फॉलोइंग ट्रीटी करके वर्सलीज की। जर्मनी ने डिमांड करा कि या ना, ना ही मतलब इधर ऑल शुड डिसआर्म, या तो सारे लोग डिसआर्म करो या हमें अलाउ कर दो कि एटलीस्ट पैरिटी तो हो फ्रांस के साथ में in terms of armament. Britain और इटली ने सिमराइज करा जर्मनी के सिंपथाइज करा जर्मनी के साथ में। फाइनली जब फ्रांस जो है उस did not बच, तो हिटलर ने विड्रॉ कर लिया जर्मनी से, जर्मनी को out of the conference and साथ ही साथ लीग ऑफ नेशन से भी 1933 में दोनों ही काम ये इसने कर दिए। आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ देखिए हम आपको बताते हैं कि फ्रांस जर्मनी के रिलेशन के बारे में, जो कि 1919 से लेके 33 तक के लिए चले। तो फ्रांस ने देखिए इंसिस्ट करा हार्श ट्रीटी पे during the treaty of Versailles negotiation. France ने फॉलो करी तीन तरह की स्ट्रेटेजी प्रिवेंट करने के लिए जर्मन अटैक फ्यूचर में। रखा जर्मनी को इकोनॉमिकली और मिलिट्री वीक, है ना, जिसमें क्या कर दिया फ्रांस ने स्टेट कर दिया जर्मनी को कि भैया पे करो पूरा रेपरेशन, है ना, और ऑक्यूपेशन ऑफ रूर वगैरह 1923 का, ताकि जर्मनी को फोर्स करें पे करने के लिए रेपरेशन वगैरह। उसके बाद यूज़ करना सार के कोल का पंद्रह सालों के लिए, डिसआर्मामेंट कर देना जर्मनी का, है ना, डिमोबलाइज डीमिलिटराइज कर देना रायरलैंड को, ये स्ट्रेस डाला गया फ्रांस के द्वारा ड्राफ्ट करने में ट्रीटी ऑफ वर्सलीज को। फिर देखिए साइनिंग अलायंसेस, फ्रांस ने साइन करी ट्रीटीज यूगोस्लाविया, स्लोवाकिया और पोलैंड और रोमानिया वगैरह के साथ में 1921 से 27 तक के लिए, ताकि चेक करें फ्यूचर जर्मन अग्रेशन वगैरह को, है ना। इन सारी ट्रीटीज को आप कलेक्टिवली कहते हो लिटिल एंटीट के नाम से। उसके बाद रिकंसिलेशन वगैरह करा, फ्रेंडशिप वगैरह की बात करें तो डेविस प्लान के द्वारा 1924 वाले आपका लोकार्नो ट्रीटीज के द्वारा, यंग प्लान के द्वारा, लॉसेने कॉन्फ्रेंस के द्वारा स्ट्रेसमैन जो है वो, वो एक जर्मन फॉरेन मिनिस्टर्स थे फ्रॉम 1923 से लेकर उनतीस तक के लिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लीडर रहे, स्टीयर्ड करा इन्होंने जर्मन की फॉरेन पॉलिसी को डिफिकल्ट डिकेड के तौर पे वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे। रिलेशन जो रहे फ्रांस और जर्मनी के बीच में वो हमेशा कड़वे ही रहे जब तक के लिए डेविस प्लान नहीं हो गया। डेविस प्लान के बाद यहाँ पे इकोनॉमिक रिकवरी आई जर्मनी के लिए, वीवर अंडर वीवर रिपब्लिकन। धीमे धीमे क्या हुआ कि टेंशन जो थी दोनों के बीच में वो डिक्रीज होने लगी। प्रॉब्लम जो थी रिकंसिलेशन अप्रोच की वो भी इवन जो मैन था बिहाइंड लोकार्नो स्पिरिट स्ट्रेसमैन जो है वो चाहते थे फुलफिलमेंट जर्मन डिजायर्स का और रिड्रेसल का जर्मन ग्रीवेंसेस के वर्ल्ड वॉर वन के बाद में। स्ट्रेसमैन के अंदर स्ट्रीसमैन के अंदर जर्मनी जो थी वो डिज़ायर कर रही थी अभी भी कि हालांकि ये जो है वो अग्रीव्ड स्टैंड नहीं ले पाई। पोल, पॉलिश कॉरिडोर और डेंजिग पोर्ट का यूनियन और ऑस्ट्रिया, फिर सुडेनलैंड और स्लोवाकिया। अब देखिए रिवीजन जो हुआ ट्रीटी ऑफ वर्सलीज का, मतलब जो डिक्रीज हुआ जर्मन रिपरेशंस में, एनलमेंट हुआ डिसआर्मामेंट क्लॉज का और रायलैंड रीआर्मामेंट का। उन्नीस सौ उनतीस की जो फाइनेंशियल क्राइसिस थी उसके बाद जो नाजीज का इन्फ्लुएंस था वो बढ़ने लगा और एक्सट्रीमिज्म, एक्सट्रीम नेशनलिज्म जो है जर्मनी में वो भी बढ़ने लगा। फ्रेंच का एटीट्यूड हार्ड हो गया जर्मनी के अगेंस्ट और ये जो है वो अप्रोच करना शुरू हो गया पॉसिबल तरीके से जितना भी वो जा सकता था, जैसे कि यूएसएसआर वगैरह के पास में। फिर ऑस्ट्रिया जर्मनी कस्टम यूनियन आई, है ना, इसने प्रपोज करा कि जर्मनी के द्वारा बनाया इकोनॉमिक सेंस। फ्रांस ने अपील करा permanent court of international justice से हेग में, है ना, जिसने रूल करा अगेंस्ट the custom union. फिर वर्ल्ड डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस भी आई उन्नीस सौ बत्तीस तैंतीस की। कॉन्फ्रेंस में जर्मनी ने चाहता था कि इक्वालिटी हो आर्म्स वगैरह की, है, और फ्रांस चाहता था कि अगर सारे नेशन जो है वो agree do not agree to disarmament, ठीक है, सारे नेशन जो है वो ना अग्री करें डिसआर्म करने के लिए। फ्रांस डिसअग्री करा जर्मनी के साथ में हिटलर के अंदर और विड्रॉ कर लिया इसने, हिटलर ने हिटलर ने जर्मनी को विड्रॉ करवा दिया कॉन्फ्रेंस से और साथ ही साथ लीग ऑफ नेशन से भी।
अब देखिए हम बात करेंगे अगर ये ब्रिटेन यूएसएसआर रिलेशन की, तो फ्रेंडशिप आप ऐसे समराइज कर सकते हो कि 1907 में ब्रिटेन रशिया अग्रीमेंट जो है इसकी वजह से रिडक्शन हुआ था बायलेटरल टेंशन में और काफ़ी अच्छे से ट्रेड और इन्वेस्टमेंट बढ़ा। फिर लेफ्ट राइट आपका डिवाइड भी है, है ना, ये कह सकते हैं आपकी जो रिलेशन है वो जो है वो गुड है जब भी जो है लेबर पार्टी फेवर में थी और सार है जब कंजर्वेटिव फेवर में आती थी, है ना। ये इसलिए क्योंकि डिफरेंस था आइडियोलॉजी में लेफ्टिस्ट रशिया की और राइट विंग कंजर्वेटिव्स की ब्रिटेन में। फिर ब्रिटिश इन्वॉल्वमेंट जो है वो रशिया रशियन सिविल वॉर के साथ में 1918-20 तक का ट्रेड अग्रीमेंट हुआ 1921 में, जेनेवा कॉन्फ्रेंस हुई, ऑन ऑफ डिप्लोमेटिक टाइज आए 1927 के, राइज हुआ हिटलर का। तो अब राइज ऑफ हिटलर में क्या हुआ कि जब हिटलर आ गया चांसलर के तौर पर 1933 में, तो यहाँ पे इंक्रीज हो गया positively among the two nations. Hitler German की जो जर्मनी थी उसने थ्रेटन कर दिया रशियन फ्रंटियर्स को और साथ ही साथ नाजी प्रोपेगेंडा जो है काफ़ी रेडिकल रहा अपने क्रिटिसिज्म के लिए कम्युनिस्ट में, कम्युनिस्ट के, ठीक है। यहाँ पे इसलिए था क्योंकि जो कम्युनिस्ट थे जर्मनी के वो एक मेजर ऑपोजिशन ग्रुप थे नाजीज के 1927 के बाद, और जो बॉल्शेविक थे उन्होंने कोशिश करी थी इंसाइट करना कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन को जर्मनी में। उसके बाद देखिए क्या हुआ कि जो यूएसएसआर जर्मनी रिलेशन की बात करें अगर हम, तो 1919 से 33 तक के तो रिलेशन जो थे वो जनरली गुड रहे 1930 तक के लिए, है ना। ये लीडरशिप आप स्टेट्समैन की इसको thank कर सकते हो। दूसरी तरफ यूएसएसआर जो है वो चाहता था एक अच्छा रिलेशनशिप एटलीस्ट एक कैपिटलिस्ट कंट्री के साथ में। कुछ इंपॉर्टेंट लैंडमार्क क्या रहे कि ट्रेड ट्रीटी जो 1921 की थी, है ना, उसको साइन करा गया ये सारा जर्मनी के बीच में 1921 में, और धीमे धीमे जर्मन इंडस्ट्री जो है वो ट्रेड करने लगे रशिया के साथ में। फिर रैपेलो अग्रीमेंट 1922 का रहा, इसके चार प्रोविजन थे कि पूरी तरह से डिप्लोमेटिक रिलेशन रहेंगे, उसे रिज्यूम करेंगे रशिया और जर्मनी के बीच में, स्पेशल रिलेशन रहेंगे जर्मनी और रशिया के बीच में, कैंसिल करेंगे किसी भी तरह का वॉर रेपरेशन जो एक दूसरे को देने हैं, और आपका जर्मन आर्मामेंट शुरू होगा। और उसका जो रीज़न है इस बोहेम का बिटवीन रशिया एंड जर्मनी वो मैनीफोल्ड था। रशिया और जर्मनी दोनों ही चाहते थे रखना पोलैंड को वीक, रशिया चाहता था जर्मनी को कि वो ऐड करे बफर स्टेट के तौर पे किसी भी दूसरे अटैक से फ्यूचर में वेस्ट से जो होगा। ये जो है वो इसलिए था क्योंकि वेस्टर्न पावर जो थी वो एंटागोनिस्टिक थी कम्युनिस्ट रशिया पे, साथ ही साथ रशिया चाहता था कि उसके पास एक अच्छा रिलेशन हो एक कैपिटलिस्ट कंट्री के साथ में एटलीस्ट। फिर ट्रीटी हुई बर्लिन की 1926 में, है ना। और नाइनटीन थर्टीज़ के बाद की बात करें तो यहाँ पे नेगेटिवली नेगेटिविटी हो गई थी रिलेशन में, क्योंकि रशियन जो थे वो अगेंस्ट थे इंक्रीजिंग इन्फ्लुएंस के नाजीज की जर्मनी में, जो रेडिकली अपोज कर रहे थे कम्युनिस्ट। रशिया ने अपोज करा आइडिया ऑस्ट्रिया जर्मनी और कस्टम यूनियन का, और इसने जो है वो साय देखा इंक्रीजिंग जर्मन, इसने देखा कि यहाँ पे जो है बढ़ रही है जर्मन का नेशनलिज्म, जिसकी वजह से रशियन फ्रंटियर्स में दिक्कत हो सकती है फ्यूचर में। स्टालिन धीमे धीमे जो है उन्होंने ड्रिफ्ट कर दिया पोलैंड की तरफ, ब्रिटेन और फ्रांस की तरफ। 1934 के बाद हिटलर ने कोशिश करी कि वो जो है वो वो बेटर कर दे रिलेशनशिप रशिया के साथ में। इसने साइन करा एक नॉन अग्रेशन पैक्ट रशिया के साथ में। नॉन जो अग्रेशन पैक्ट है 1939 का, इसको साइन करा गया था रशिया और जर्मनी के बीच में, और दोनों ही जो थे उन्होंने प्रॉमिस करा था कि वो एक दूसरे को अटैक नहीं करेंगे। ये जो अग्रीमेंट है उसने इंक्लूड करा था एक clause to divide Poland in half between USSR and Germany. अगर यूएसएसआर जो है वो न्यूट्रल रहता जब जर्मनी अटैक करता पोलैंड को। ये एक स्ट्रेटेजिक विक्ट्री थी हिटलर के लिए अपने प्रिवेंट करने के लिए ब्रिटेन को from signing an alliance with USSR. ऐसा अलायंस जो है वो अलाउ करता ब्रिटेन को बेटर प्रोटेक्ट करने के लिए पोलैंड को, जिसकी सेफ्टी ब्रिटेन ने गारंटी करी थी। और इसकी बात करें यूएसएसआर फ्रांस रिलेशनशिप की 1919 से लेकर 33 तक के लिए, तो देखिए ट्रीटी ऑफ वर्सलीज जो हुई थी, रशिया ने जो है वो इनवाइट नहीं करा गया था इस ट्रीटी में नेगोशिएशंस के लिए फ्रांस अपोजिशन की वजह से। ये इसलिए था क्योंकि 1907 के बाद बोल्शेविक ने कोशिश करी थी इंसाइट करने के लिए कम्युनिस्ट को रेवोल्यूशन के लिए फ्रांस में। फिर रशियन सिविल वॉर की बात करें 1918 से 20 तक की, तो फ्रांस ने देखिए भेजे थे अपने ट्रूप्स फेवर ऑफ वाइट्स में, जो कि फाइट करे थे बोल्शेविक से। रशियन पोलैंड वॉर की बात करें 1920 की, तो फ्रांस ने देखिए ट्रूप्स भेजे थे एड करने के लिए पोलैंड को, जो उस समय जो है वो पुश बैक कर रहा था रशियन जो है push able to push back the Russians from Warsaw, है ना, जो पुश बैक कर पा रहा था रशियंस को वॉर्सो से, पॉलिश कैपिटल जो थी। अब ये कुछ लिटिल इन टेन 1921 से 27 तक के लिए फ्रांस पोलैंड का जो अलायंस था उसने साइन करा गया 1921 में under the little entity entente, जो कि काफ़ी मच डायरेक्टेड था against the Russia as a against Russia as against Germany. अब 1930 के बाद में क्या था, यहाँ पे इंक्रीज हुआ पॉजिटिविटी में फ्रांक फ्रांको रशियन रिलेशनशिप में, जो राइज हुआ नासीज वगैरह के, उस वजह से जर्मनी में, उस वजह से ये सब हुआ। की थीम अगर हम आपको बताएँ तो जो ट्रीटी थी वर्सलीज की वो हर्ट करी थी जर्मन प्राइड को और स्पर्स कर रही थी ग्रोथ नाजिज्म का। ट्रीटी ऑफ जो वर्सलीज है मैंने आपको समझाई है क्या है, है ना। ये इसलिए सेटिस्फाई करने के लिए बिग थ्री को ब्रिटेन, फ्रांस और आपका यूएस, है ना, सिंस इनकी नज़रों में क्या था, ये जस्ट पीस थे, एक तरीका था जर्मनी को वीक रखने का, तो ये सारी बातें थी थी। जो ह्यूमिलिएटिंग कंडीशंस थी ट्रीटी की, इसने रैंकल कर दिया जर्मनी को सालों तक और कई सारे तरीके से, इसकी वजह से नाजिज्म का जो है वो वहाँ पे काफ़ी नाजिज्म बढ़ गया जर्मनी में। तो अब हमने यहाँ पे ये बात करी तो यूएस ने देखिए अडॉप्ट करी पॉलिसी आइसोलेशन की और टर्न करा एक ब्लाइंड आई के तौर पे यूरोपियन पॉलिटिकल अफेयर्स में। एक ग्रेट डिप्रेशन जो यूएस में चलता रहा है बन गया वर्ल्ड इकोनॉमिक क्राइसिस का वजह, जिसकी वजह से इनगल्फ करा इसने यूरोप को और इन्फ्लुएंस करा यूरोपियन पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग को year for years to come, आगे में आने वाले सालों में। तो देखिए यहाँ पे हमने अपना आज का लेक्चर तो कंप्लीट कर लिया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ में, सब्सक्राइब करें चैनल को, कमेंट करें जो भी आपका व्यू हो। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देखना चाहते हैं तो आप जाके देख सकते हैं, sirf IAS के नाम से पेज है, लाइक कर दें। और अगर आप इसकी पीपीटीज़ वगैरह चाहते हैं तो आप TELEGRAM चैनल मेरा ज्वाइन कर लें, sirf IAS के नाम से। Thank you so much for discussion, have a very nice day.